और बिहार के और देश दुनिया के बहुत बड़ा एक चेहरा आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी भी याद किए थे 27 तारीख को राष्ट्रीय जनता दल का स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो त्याग और जो बलिदान शहाबुद्दीन साहब ने इस पार्टी के लिए दिया, जिस प्रकार से लालू जी ने त्याग बलिदान किया है और पार्टी को संजो के उस बगीचा को सींचने का काम किया, ठीक उसी प्रकार साहब ने भी उस बगीचा को सींचने में सेकेंड फाउंडर के रूप में, फ़र्स्ट फाउंडर बड़े आदर के साथ आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और सेकेंड फाउंडर के रूप में शहाबुद्दीन साहब रहे हैं। आप आने वाले समय के भावी मुख्यमंत्री हैं, बिहार के सीएम के रूप में तेजस्वी यादव जी हैं, तो डिप्टी सीएम क्यों नहीं है ना साहब को बनाने का आप लोग काम कर रहे हैं? बाबू ओसामा को एमएलसी आप लोगों ने बनाने का क्यों नहीं कर्ज किया, क्यों नहीं मांग करेंगे? हम तो उनके सिपाही है ना, मेरा व्यक्तिगत ओपिनियन है ना, हम तो चाहेंगे हमारे नेता का भी कद बढ़े और उसका उसमें लालच छिपा हुआ है। अगर कोई जानना चाहता है तो हम बता देते हैं, उसमें हम लोगों का लालच छिपा हुआ है कि हमारे नेता का ताकत बढ़ेगा तो हम लोगों का शक्ति बढ़ेगा, हमारी हमारी आवाज़ बनेंगे, हमारे सुख दुख के साथी बनेंगे। तो पूरे बिहार और पूरे सिवान के लोग तो ये चाहते हैं करता है। तो बड़े आदर के साथ लालू जी ने सिंबल दिया, नो डाउट। आप सिंबल दिए ताकत बढ़ाने के लिए, एन केन प्रकेना किसी कारण से चुनाव लूज हुआ तो पुनः सत्ता में ताकत देना चाहिए। जैसे आप ही के परिवार में बड़े सम्मान के साथ दीदी मीसा भारती जी चुनाव लूज करती हैं लोकसभा का चुनाव, बावजूद आप दो दो बार राज्यसभा भेज दिए। आपके परिवार के सदस्य हैं और जो बिहार की सदस्य हैं, जो बिहार में जिसका बड़ा जनाधार है, हिना साहब को अगर राज्यसभा भेज दिए होते तो पूरे बिहार में गजब का ताकत दिखता।
नमस्कार, मैं मोहम्मद फिरोज और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं yes7news। अभी हम अ, अजय भास्कर जी के साथ हैं और अ, जैसे बता दें आपको कि ये मुखिया संघ के अध्यक्ष भी हैं। तो हम ज़्यादा देर ना बात करते हुए हम डायरेक्ट इनसे बात करते हैं कि स्वागत है सर आपको हमारे चैनल में।
चलिए धन्यवाद आपको और आपके तमाम सभी फॉलोअर्स को मेरे तरफ से प्रणाम सलाम, सबका अभिनंदन, सबका बहुत बहुत आभार।
आप अ, बहुत दिनों से RJD का आप सेवा किए हैं, RJD से जुड़े रहे हैं और हाल फिलहाल आप लोग RJD से बहुत खफा दिख रहे हैं, ये क्यों?
<laughs> नहीं नहीं नहीं, खफा नहीं है, राष्ट्रीय जनता दल के सिपाही के रूप में हम रहे हुए हैं पूर्व में, और बीच में जब हम बिहार विधान परिषद का चुनाव लड़े थे तो हम पार्टी के प्राथमिक सदस्य और प्रदेश महासचिव के पद से हम रिजाइन करके लड़े थे। चूँकि किसी भी पार्टी के गाइडलाइन से अलग आप जाइएगा तो ये दायित्व अब अपना बनता है कि पार्टी के प्राथमिक सदस्यता से रिजाइन करें। तो उस समय हम रिजाइन करके चुनाव लड़े थे। फिर बाकी अभी बस वही चल रहा है, बाकी कुछ ऐसा नहीं कि नाराजगी है पार्टी से और पार्टी में कोई वो है।
अच्छा, और उसके बाद जैसे कि देखा गया है हाल ही फिलहाल चिराग पासवान आए और जो बुलाया उनका जो यहाँ के कर्ता धर्ता अजय पासवान, वो हमेशा देखा गया है कि अजय सिंह के साथ, कविता सिंह यहाँ के जो अभी एमपी हैं सिवान के, उनके साथ, और तुरंत वो आ जाते हैं और आते हैं चिराग पासवान सिवान में और हिना साहब के घर चले जाते हैं। मतलब ये सिवान के लिए मतलब जितने भी लोग हैं बहुत ये जानने जानने की कोशिश कर रहा है कि आखिर हुआ क्या है, अंदरूनी बात क्या है।
नहीं, कोई विशेष अंदरूनी बात नहीं है। बड़े सम्मान के साथ आदरणीय चिराग पासवान जी सिवान के सरजमी पे जब उनका पदार्पण हुआ तो उन्होंने बयान दिया ही था कि बाबू ओसामा और साहब की पुत्री की शादी में हम शरीक नहीं हुए थे। उसी श्रेणी में हम एक औपचारिक मिलन है और हिना साहब से हम मिलने जा रहे हैं, जो हम लोगों ने बयान देखा। हम उस समय चूंकि बाहर थे, उस समय हम थे भी नहीं। तो अब उन चीजों को अवाम, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के तमाम साथी, पक्ष विपक्ष, पॉलिटिकल पार्टियां, सभी लोगों ने अलग अलग सेंस में उन चीजों को लिया। उसका भी रीजन है लेने का। क्योंकि चिराग पासवान जी बिहार के एक चेहरा के रूप में अभी हैं और डायनेमिक चेहरा है, युवाओं के डायनेमिक चेहरा फेस के रूप में। वह भी राजनीतिक परिवार से ताल्लुक रखते हैं और चिराग जी का भी कद बिहार में एक बड़ा कद है। तो एक राजनीतिक परिवार, एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जब मिलने आएंगे और जहां मिलने जा रहे हैं वो भी एक राजनीतिक परिवार है और उस व्यक्ति का भी बिहार और देश में बहुत बड़ा कद है। शहाबुद्दीन साहब का बहुत बड़ा एक कद है। तो शहाबुद्दीन साहब की धर्म पत्नी हिना साहब से जब मिलने आते हैं तो पारिवारिक मिलन ही होगा, लेकिन सोसाइटी, समाज और इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के तमाम पक्ष विपक्ष, पॉलिटिकल पार्टियां तो कहेंगे ही कहेंगे कि भाई क्या बातचीत हुआ, क्या नहीं रहा। ऐसा तो नहीं कि हिना साहब लोजपा में जा रही है, ऐसा तो नहीं कि हिना साहब लोजपा से टिकट चुनाव लड़ेंगी। तो तमाम तरह की कयास लगाए लोगों ने। तो ये कोई बहुत इस पर किंतु परंतु नहीं है, इसलिए नहीं कि दोनों राजनीतिक परिवार है। राजनीतिक परिवार में कोई भी कार्यक्रम होगा तो राजनीति की चर्चा तो हो ही जाएगी।
आप बहुत दिनों से शहाबुद्दीन साहब के परिवार से जुड़े हुए हैं, उनके घर से, तो हम आपका ओपिनियन जानना चाहते हैं कि क्या हिना साहब rjd छोड़कर जा रही हैं चिराग पासवान के साथ?
नहीं, हम तो चूंकि अब तो इसमें ये चीज स्पष्ट हो जाना है कि हम जैसे हजारों लोग, पहले तो ये स्पष्ट हो जाए, और आपकी बड़कपन है जो आप ये मोहब्बत और प्यार दे रहे हैं कि हम जैसे साधारण से लोग उस परिवार के सदस्य के रूप में, ये हमारे लिए बहुत गौरव की बात है, क्योंकि हम लोग साधारण मुखिया हैं और एक प-, वह परिवार बहुत बड़ा राजनीतिक परिवार है, बहुत बड़ा ताकत है उस परिवार में, तो उस परिवार के सदस्य के रूप में आप हमें उपाधि दी है, तो ये तो हमारे लिए बहुत फक्र की बात है और आपका भी अभिनंदन कि आपने हमें ये सम्मान दिया। लेकिन हम जैसे हजारों कार्यकर्ता उस परिवार के बहुत करीब हैं, हजारों कार्यकर्ता, उसी में एक अजय चौहान साधारण सा मुखिया है। सवाल ये बन जाता है कि क्या मेरा ओपिनियन ऐसा तो नहीं कि हिना साहब राष्ट्रीय जनता दल को छोड़कर लोक जनशक्ति पार्टी से चुनाव लड़ेंगे? देखिए, मेरे ओपिनियन की बात जहां तक आप करिएगा तो हमने स्पष्ट कहा है कि हिना साहब ने, हमने कभी नहीं सुना, उन्होंने कहा कि हम राष्ट्रीय जनता दल से रिजाइन किए हैं, उन्होंने कभी तो नहीं कहा। और इवन राष्ट्रीय जनता दल के सम्मानित प्रदेश अध्यक्ष जी का भी बयान आता है, अभी आया ही था दो तीन दो महीना पहले या दो तीन महीना पहले कि साहब और हिना साहब हमारे परिवार के सदस्य हैं। यह स्पष्ट हो गया कि अभी भी हिना साहब राष्ट्रीय जनता दल के परिवार के सदस्य हैं, यह स्पष्ट है। और कभी हिना साहब ने नहीं कहा कि हम राष्ट्रीय जनता दल से रिजाइन कर रहे हैं या पार्टी से हमारा कोई बगावत है, तो उन्होंने जब ये नहीं कहा तो बाकी सामने वाला कौन कहने वाला है कि राष्ट्रीय जनता दल को छोड़ के गई हैं या फिर लोजपा में जा रही हैं या जो है जेडीयू में जा रही हैं, ये स्पष्ट नहीं है। मेरे ओपिनियन की बात है जहां तक है, तो हमने ये कहा है कि राष्ट्रीय जनता दल के बड़े आदर के साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष और बिहार के और देश दुनिया के बहुत बड़ा एक चेहरा आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी भी याद किए थे 27 तारीख को राष्ट्रीय जनता दल का स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में। मैं ये कहना चाहता हूं कि जो त्याग और जो बलिदान शहाबुद्दीन साहब ने इस पार्टी के लिए दिया, जिस प्रकार से लालू जी ने त्याग बलिदान किया है और पार्टी को संजो के उस बगीचा को सींचने का काम किया, ठीक उसी प्रकार साहब ने भी उस बगीचा को सींचने में सेकेंड फाउंडर के रूप में, फर्स्ट फाउंडर बड़े आदर के साथ आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और सेकेंड फाउंडर के रूप में शहाबुद्दीन साहब रहे हैं।
अभी आप जैसे बता रहे हैं कि
कंप्लीट कर लेने दीजिए, कंप्लीट करने दीजिए, रहे हुए हैं और उन्होंने त्याग किया, अपने, अपनी कुर्बानी दे दी पार्टी के लिए। तो ये तो अधिकार बनता है ना शीर्ष में बैठे हुए लोगों का कि उस परिवार को राजनीतिक ताकत दिया जाए। ये तो उनका, उनका है ना साहब का ये फंडामेंटल राइट है। और लालू जी और तेजस्वी यादव जी को भी चाहिए उस परिवार को राजनीतिक ताकत दिया जाए। तीन बार का आपने टिकट दिया, स्वागत योग्य है, आपने सिंबल दिया बिना कहे, वो परिवार कभी सिंबल कभी टिकट की बात नहीं करता है। तो बड़े आदर के साथ लालू जी ने सिंबल दिया, नो डाउट। आप सिंबल दिए ताकत बढ़ाने के लिए, एन केन प्रकेना किसी कारण से चुनाव लूज हुआ तो पुनः सत्ता में ताकत देना चाहिए। जैसे आप ही के परिवार में बड़े सम्मान के साथ दीदी मीसा भारती जी चुनाव लूज करती हैं लोकसभा का चुनाव, बावजूद आप दो दो बार राज्यसभा भेज दिए, आपके परिवार के सदस्य हैं और जो बिहार की सदस्य हैं, जो बिहार में जिसका बड़ा जनाधार है, हिना साहब को अगर राज्यसभा भेज दिए होते तो पूरे बिहार में गजब का ताकत दिखता। भेज दिए होते तो पूरे बिहार में गजब का ताकत दिखता और उनके चाहने वाले लोग और माइनॉरिटी समाज में भी बहुत मजबूत एक संदेश जाता। हम लोग तो यही मांग कर रहे हैं ना। मेरा व्यक्तिगत ओपिनियन की बात करिएगा तो मेरा पहला ये ओपिनियन है, इन केस ऑफ राज्यसभा की बात अगर नहीं बनती या कोई संवैधानिक या टेक्निकली अगर इश्यूज आता है तो इसके बाद भी ऑप्शन बचा हुआ, हम तो सिपाही हैं और अपने नेता के लिए वकालत को करेंगे ही करेंगे। तो हिना साहब को मंत्री बनाते ना, क्या दिक्कत है मंत्री बना देने में? ये आपके ये आपके ताकत की बात है, पूरा हो जाने एक एक मिनट का समय आपका समाप्त करेंगे।
तो अभी आप ठीक है।
आप बना देते, क्या दिक्कत है मंत्री बना देते। और लालू जी के उत्तराधिकारी के रूप में तेजस्वी यादव जी आप बिहार के उप मुख्यमंत्री के रूप में बैठे हुए हैं, आप आने वाले समय के भावी मुख्यमंत्री हैं, बिहार के सीएम के रूप में तेजस्वी यादव जी हैं, तो डिप्टी सीएम क्यों नहीं हिना साहब को बनाने का आप लोग काम कर रहे हैं? बाबू ओसामा को एमएलसी आप लोगों ने बनाने का क्यों नहीं कार्य किया, क्यों नहीं मांग करेंगे? हम तो उनके सिपाही है ना, मेरा व्यक्तिगत ओपिनियन है ना, हम तो चाहेंगे हमारे नेता का भी कद बढ़े और उसका उसमें लालच छिपा हुआ है। अगर कोई जानना चाहता है तो हम बता देते हैं, उसमें हम लोगों का लालच छिपा हुआ है कि हमारे नेता का ताकत बढ़ेगा तो हम लोगों का शक्ति बढ़ेगा, हमारी हमारी आवाज बनेंगे, हमारे सुख दुख के साथी बनेंगे। तो पूरे बिहार और पूरे सिवान के लोग तो ये चाहते हैं कि लोकप्रिय नेत्री हिना साहब को ताकत दिया जाए, बाबू ओसामा को साहब के विरासत को संभालने के लिए उनको ताकत दिया जाए। हम लोग तो मेरा व्यक्तिगत ओपिनियन है, हम तो चाहेंगे ही चाहेंगे। और क्यों नहीं चाहेंगे? आप देखें तो यही माननीय मुख्यमंत्री तेजस्वी ये नीतीश कुमार की सरकार थी पूर्व में, देखे भी होंगे आप लोग। भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड के साथ नीतीश कुमार की सरकार बनी, जब सत्ता में थे तो क्या किया उन्होंने? बड़ा दो चेहरा, रेणु रेणु दीदी को, मेरे ही समाज से थी रेणु दीदी, और बड़े आदर के साथ तारकेश्वर प्रसाद जी को, अति पिछड़ा के दो चेहरा को डिप्टी सीएम बनाने का उन लोगों ने कार्य किया। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी तो किए थे, भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड की सरकार थी, दो दो चेहरा मिला। आज जनता दल यूनाइटेड और राष्ट्रीय जनता दल की सरकार है और सब लोग जानता है कि राष्ट्रीय जनता दल का फाउंडर एक प्लेटफॉर्म, मजबूत प्लेटफॉर्म माई समीकरण है, सब लोग जानता है, पूरे बिहार पूरे देश के लोग जानते हैं। ये हम कहेंगे तब नहीं होगा, सर्वविदित है, सब लोग जानता है। आप कितना हो कह लीजिए कि नहीं सब लोगों की हिस्सेदारी बराबर है, तो हम मानने को तैयार नहीं है। राष्ट्रीय जनता दल के फाउंडर मजबूत प्लेटफॉर्म के रूप में माई समीकरण है।
तो अगर तेजस्वी यादव जी आप आने वाले समय के मुख्यमंत्री हैं और आप डिप्टी सीएम हैं, तो अपने साथ हिना साहब को डिप्टी सीएम बना दीजिए, क्या दिक्कत हो जाएगा?
अभी आप बात कर रहे थे कि हमारे नेता को मजबूत करने की बात, तो मजबूत हो जाएंगे तो मेरा कद मजबूत होगा। आपके नेता फाउंडर भी रहे हैं राज RJD का, राजद का, और क्या होता है कि आपको नेता को मजबूती के बात करते हैं और तुरंत आपको वहां से क्या कहते हैं, बैनर से गायब कर दिया जाता है। इस पे आप क्या कहिए?
नहीं, ये खेद है, यही तो दर्द है, यही तो पेन है, यही नाराजगी है कर्ज करता हूं मैं। कैसे नाराजगी नहीं रहेगा? हमारे नेता का आप जगह नहीं दीजिएगा और आप बैनर से गायब करते हैं, सत्ता के पावर से गायब करते हैं, तो हम लोग तो यही लड़ाई लड़ रहे हैं ना।
कभी
आप आप सत्ता में जगह दे दीजिएगा, सब चीज मेंटेन हो जाएगा, बैनर भी मेंटेन हो जाएगा, बिहार के अवाम में संदेश भी जाएगा, तमाम साहब के चाहने वाले लोगों के दिल में एक जगह बन जाएगा और सब लोग कहेंगे कि हमारे नेता को ताकत मिला, हम लोग भी ताकत लगा के बिहार में सरकार बनाने का कार्य करेंगे। हम लोग भी तेजस्वी यादव जी को मजबूत करके एक एक वोट देकर के उनको मुख्यमंत्री बनाने का कार्य करेंगे।
इतने तकलीफ के बाद क्या हिना साहब राजद में जाएंगे?
राजद में है ही, जाने की बात नहीं है। राष्ट्रीय जनता दल के सदस्य के रूप में भी है, राष्ट्रीय जनता दल के परिवार के रूप में, चूंकि ये बयान हम नहीं कह रहे, ये बयान आदरणीय जगदा बाबू का बयान है, जो राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष, जब उन्हीं का बयान है कि हिना साहब परिवार की सदस्य है, तो फिर मेरे कहने का बहुत कोई मतलब नहीं है। तो परिवार के सदस्य तो हैं, अब देखना है कि परिवार के सदस्य को ताकत कौन सा दे रहे हैं, ये बिहार की आवाम और सिवान के लोग जानना चाहते हैं।
तो राजद में है तो फिर पोस्टर से गायब क्यों?
आने दीजिए, समय का इंतजार करिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। समय का इंतजार करिए, सब कुछ बेहतर हो जाएगा।
तो ये थे अजय भास्कर जी, मुखिया संघ के अध्यक्ष, और जिस तरह से अपना बेबाकी से बात रखते हैं, तो ऐसे हकीकत और ऐसे सच्चाई हम आपको दिखाते रहेंगे। बने रहे हमारे साथ yes7news के साथ। धन्यवाद।